नमस्कार आप सुन रहे हैं रेडियो हिंदुस्तान मैं मनीशा करने आई हूँ एक बहुत महत्वपूर्ण बात जैसे कि आप सभी जानते हैं कि इस समय यूक्रेन और रशिया के बीच क्या चल रहा है इसी बीच हमारे काफी सारे भारतिय विद्धार्ती और अन्ने लोग वह वहां फसे हुए हैं इसी बीच एक और बात सामने आई एक वीडियो वाइरल हुआ जिसमें इस्टुडेंट्स को लोटते हुए दिखाया जा रहा है और वो मजाग बना रहे हैं इंडिया का इंडिया की गौर्णमेंट का या बहुत हस रहे हैं बचने का ऐसा ड्रामा कर र जो जैनुइन लोग वहां फसे हुए हैं जो बच्चे वहां फसे हुए हैं और उनके परिजनों का कितना दुशकर हाल हो रहा है उस समय सभी चिंतित हैं परिशान हैं तो बजाए आप किसी का मजाग बनाने के आप करिए थोड़ी सी प्रार्थना जिससे की सभी सुरक्षि सारे इंडियन सुरक्षित अपने घर वापस आएं और अपने सेफटी के साथ अपने घर के लोगों के साथ मिलें दूसरी बात युक्रेन और रश्या का ये युद भी जल्दी से जल्दी रुके क्योंकि इसमें जितनी भी हानी हो रही है युद हमेशा ही हानी कारकी होते ह हैं दोनों तरफ से क्या कारण है युद का क्या नहीं है क्या करना चाहिए क्या राजनिती है वो एक अलग विशे है बट मानव तक हिनाते हम यही चाहूंगी कि हम सभी को ये प्रात्ना करनी चाहिए ये सब रुके और क्रपिया सेंसिटिविटी के साथ उन स्टुडेंट् कारे में सोचिए जो वहां फसे हुए हैं मैं खुद इसकी एक गभा हूँ मेरी एक जानकारी में है एक बच्चा जो फसे हुए हैं अन्य बच्चों के साथ वहां पर और कितना परिशान वो हो रहा है बॉर्डर तक वो पैदल चल कर आए फिर वापस आना पड़ा उन्हें कुछ नहीं मिला गॉर्णमेट अपनी तरफ से कोशिश कर रही है और हम जितनी सम्मव कोशिश कर पा रहे हैं ऐसे स्टुडेंट्स को वापस लाने में गॉर्णमेट भी कर रही है तो उनका सहयोग करें कृपया उनका मजाकना बनाए प्रार्थना करें उनके लिए कि वो स इसको फॉर्वर्ड भी मत करिए बात को समझने की जो कंडिशन है जो इस्तिती की नजाकत है और जो सेंसिटिविटी है उसे समझने की कोशिश करिए प्लीज